नमस्चार दोस्तो हमारे YouTube चैनल fitness group में आपका फेरेक्स सवागत है। दोस्तो जब आप तनावगरस्त होते हैं तो आपका चिड़चड़ा होना स्वाबवी कहोता है। यही आदते आपके मानसिक स्वास्त के बारे में बताती हैं लेकिन यह जरूरी नहीं है कि आप तनावरस्त ही रहें। आज हम आपको इस वीडियो के जरीए कुछ ऐसी जरूरी आदतों के बारे में बताएंगे जिसके पालन से आप इस समस्या से निजात प्राप्त कर सकते हैं जिन में सबसे पहले स्थान आता है नियमित दिन चट्या का अपनी दिन चट्या को नियमित रखना चाहिए सुबह उठने और रात को सोने का समय निर्दारित होना चाहिए निद आपको अवशे ही पूरी लेनी चाहिए चाहिए कोई भी स्तिति हूँ आपको 6-8 गंटे के बी योगा को आशे ही सामिल करना चाहिए स्वस्त मस्तिस्क के लिए वयाम बहुत ही जरूरी होता है इससे नए के लाप भारी रूप से फिट रहते हैं बलकि आप अंदर उने रूप से भी से फिट रहेंगे शरीर में रत संचार को ठीक रखना चाहिए और वयाम और योगा इ स्वस्त खानपान की आदत को लाना चाहिए सबसे बड़ी बात यह है कि खानपान का ध्यान रखना बहुत ही जरूरी होता है ऐसी चीजों का सिवन बिलकुल भी ना करें जिससे आपका स्वास्त बिकड जाए जैसे की फास्ट फूड शराब सिगरेट इत्यादी का सिवन आ मचली आदी चीजों का सेवन करने से हम अपने स्वास्त की ठीक डंग से देखबाल कर सकते हैं आपको जितना हो सके गैजट से दूरी बनाये रखने चाहिए जैसे की स्मार्ट फून, कंप्यूटर, लैप्टॉप से आपको दूरी बनाये रखने चाहिए जरूरी हो तबी इसका इस्तिमाल करना चाहिए, अन्याता आपको इसका इस्तिमाल नहीं करना चाहिए, खास कर सोते समय हर किसम के गैजेट्स को अपने से दूर अवश्या रखें, हमें हमारे जिवने में एक्टिव बना रहना चाहिए एक्टिव रहने के लिए आप किसी खेल में हिसा ले सकते हैं न्यूस्पेपर, नॉवल या फिर कोई भी अच्छी बुक पढ़ने के आदत आपको डालने चाहिए इन सबसे आपका दिमाग स्वस्प रहेगा और आप एक्टिव बने रहेंगे तो दोस्तों इस परकार से इंचार टिप्स का फॉलो करते हुए आप अपने दिमाग को स्वस्प एक्टिव रख सकते हैं तो यदि आपको हमारी चोटी जानकारी पसंद आई हो तो किरप्या इसे लाइक आवश्य करें और इस जानकारी को अपने मित्रों और सगे संबंदियों तक पहुंचाने के लिए किरप्या इसे शेयर भी जरूर कीजिए धन्यावाद दोस्तों